कि नमस्कार दोस्तों कि आपको जैसे मलम होगा कि 15 प्रवरी 2020 को श्री सम्रद्धी क्लासेज के अंदर आल और इंडिया फ्री मोग टेस्ट का अजिन किया गया था इस पेपर में आपने देखा होगा कि स्टार्टिंग के 1 to 25 एक से लेकर 25 जो क्यूशन है यह हमारे इस्ट्री एंड कल्चर से लेटेड क्यूशन है तो यह आपको मौलम है कि हमारा जो लाइबरियरियन ग्रेट 3 का पेपर आता है उसमें 50 क्यूशन जीके के और बाकि जो आप के पेपर में दे गया है यह राजस्तान इतिहास और कलासर्शकरती के बारे में है तो मैं आज आपको उन्हीं 25 क्यूशन के बारे में बताऊंगा और एकस्प्लेंड करेंगे कि सही आंस्वर उनका कौन सा होगा और सही आंस्वर अपन को कैसे डूढना है इस बात को देखो आपन में जानकारी होनी चाहिए ऐसे दोस्तों हमारे देखो ऐसमें पर्थम पहला कुषंन है यह इसमें दे रखा है कि निमलक्ती में से एसाथ खतन को चुनिए आपको इन में से एसाथ कतन चुनना है चार उपसन है जिसे पहला अपशन इसमें देर्का है बुंदी जले में भीमतल नामकिस्थान सम्झे प्रागयतीहसी काल के सहल्चित्र मिले हैं तो यह बिल्कुल सत्य है इसमें कोई अब आपके नहीं है क्योंकि बुंदी जिले का जो भीमतल नामकिस्तान है यहां से हमें प्राग्य 83 काल के शेल्चितर प्राप्ते हुए हैं ठीक इसी परकार से देखिए इसका जो दूसरा प्राप्ते हैं इसी कुष्ण का पंदूसरा प्राप्ते हैं इसके बारे में देखना आपन को क्योंकि तीस ओप्शन जो देरका है कि राजस्तान अभी लेखागार राजस्तान राज्य अभी लेखागार जेपुर में है तो देश्तों मैं आपको बता हूँ 1955 के अंदर बैसरते राजतान राज़्य जो अभी लेखाँ गार था इस अभी लेखाँगार की स्तापना तो जेपुर में ही हुई थी उनिच्त पसमन में लेकिन 1960 के अंदर इस को यहाँ से अस्तानांतृत करके बीकांईर इसको शिफ्ट कर दिया गया तो वर्तमान में अगर हम राजस्तान राज्य अभी लेखागार के बात करेंगे तो ये बिकानेर के अंदर इस्तापित है और आपको ये भी मालम होगा कि बिकानेर वाला ये हमारा राजस्तान राज्य अभी लेखागार है ये भारत का पर्थम ऐसा अभी लेखागार है जो पू लिए देखो जो ऐसतेकतन है वो यही है रास्तान राज्जी अभी लेखागार जेपुर में है यह जेपुर में नाहों पर कहां पर है पीका निर्मी है तो हमारा दोस्त जो आंसर होगा इसके अंदर वोगा नमबर 3 चोद्धा उप्षन में देखो इसमें था हुकूमतरी वही में सरकारी आदेशों की नकल होती तो यह भी बिल्कुल सही है रियासत काल केंदर हुकूमतरी भई का यही प्योग था इसके बाद देखिए क्वेशन नमबर 2 क्यों सनर नमबर 2 में बतारखा है कीरती इस्तंब पर सस्थी के बारे में है तो मैं आपको बताना चाहूंगा ये कीरति स्थम परसस्थी क्या है इसकी तीथी पूची गई है आप से इसमें तो तीथी किस परकार से पन पहचानेंगे ये तीथी सही है तो पहले तो आपको मालूम होना अच्छे कि कीरति स्थम क्या है तो आपको प पूर्ण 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 षारादय देव विश्णौ के नाम से करवाया ये कारण है कि हम इसे विश्णौ दोजि भी कहते हैं विज्जय मिन के और विच्टी स्थम्व कहते हैं इसी करटी पिर शत्सती यह पास में हिस्थित्प एक जैन किर्ठी इस जैन कीर्ती इस्तंब के इसका जीनोधार करवा के 1460 के अंदर 1460 के अंदर उत्याइन करवाए गई जिसके उत्याइन करता थे अत्री और महेश आपको ये भी मालब होना चीए अत्री और महेश ने इसको संस्कृत भासा में लिखा था इसको संस्कृत भासा में लिखा गय तो इसका अपना जो आंसर होगा, यह आंसर होगा नमबर 3, 1460 में, पहला 1450, 1469, 1460, 1462, द्यान रखना दोस्तों, इसका आंसर होगा 1460, 1460 में अत्री और महेश ने जैन किर्ती इस्तम की ही एक दिवार के ओपर ये किर्ती इस्तम परसस्ति की रचना की थी, जिसमें महाना कुम की पूरी जिवनी के बारे में इसमें लिखा हुआ है, क्योस्तन नमर 3, क्योस्तन नमर 3 इसमें दे रखा है, कि दूद्वा खारा आंदोलन किस रियासत से सामन दित है, तो देखो दोस्तों, ये क्योस्तन दो-चार बार एक्जामें प्याच चुका है, दूद्वा खारा आ आज-का, गंगा-नगर, हनुमान-गर्ड, चुरू और बिकानेर ये चारोही वहिं रहा के रियासत का अलम है बिकानेर रियासत का इस साथ है और जिस दुद्वक ख्रहा के बात कर रहे हैं ये बरतमान में चुरू जिले के अंदर इस्तित्हा हैм तो निसी तौन साया से ये यह नमर तीन होगा विकानेट, दोदो अखरा आंदोलन किस रियासत से समंदित है, तो निशित रूप से कौन से समंदित होगा, विकानेट रियासत से, यानि कि ऑप्शन के साफ तेकर ने तो ए इस कहांचवर हो जाएगा, इसके बाद में क्यूशन नमर चार, क्यूशन नमर गया था, यहां पर देखिए दोस्तों, मत्यशन के राजपरमुक के अगर बात करेंगे, तो आपको मालूम होगा, कि हमारा जब राजस्तान का एकिकरण की परकरिया शुरू हुई थी, तो इसी एकिकरण की परकरिया का जो फरतम स्टेप का पहला चरण था, जो कि 18 मार्च 1948 को हुआ, और इस चरण के अंदर, अलवर, यहनी कि इसको सोटी में अपने याद कर सकते हैं, A, B, C, D, अलवर, बरतपूर, करॉली और धौलपर, इन चार रियास्तों को मिलाकर, एक संग बनाया गया, इसी संग को बोला गया, मत्तसे संग, और इस मत्तसे संग का, जो राज परमुक बनाया गया था, यह बनाया गया थे दोलपूर के नरेश उदेभान सिंग, दोलपूर के नरेश थे उदेभान सिंग जी, इन उदेभान सिंग जी को इनका राज परमुक बनाया गया था, और करॉली के नरेश, जो गनेश पाल जी थे, इन गनेश पाल को इस इसका परदान मंत्री बनाया गया था तो बरतपूर परजा मंडल के बरतपूर परजा मंडल के जुगल किसोर चत्रुवेदी थी इन जुगल किसोर चत्रुवेदी को इसमें उपरदान मंत्री बनाया गया था पर आपको मालम होना चाहिए दोस्तों जुगल किसोर चत्रुव भी कहते हैं अगर इतनी जानकरी आपको मालम है तो निशित रूप से अपनी एक्विशन सही कर सकते हैं इसमेदे को उप्शन दे रहा है दोलपुर के सासक को करोली के सासक को बरतपुर के सासक को और अलवर के सासक को तो निशित रूप से अपना जो आंशर होगा यह होगा दोलपूर के सासक को दोलपूर के सासक को ही मत्यसे संग का राजपरमुक निक्त किया गया था एक बार वापसे देख ले मत्यसे संग का राजपरमुक उदेबान सिंग दोलपूर नरेश उप राजपरमुक गनेशपाल को बनाया गया था इसका परदाहन मंत्री अलवर परज सबसे ज्यादा जिस रसका प्रियोग किया है यह रस्ता वी का प्रियोग कहानिया देख लीजिए इन्होंने जो भी ग्रंत लिके हैं जितने भी दोहें लिके हैं उनमें विशेश रूप से आपको वीर रसका उसका गुंडगान मिलेगा तो निशित रूप से हमारे इसमें आंसवर तीन हो जाएगा जो है वीर रस वैसे इसमें दिरका स केश्री शिंग बारट दोरा रचित चेतावनी राचुंटा ने दिली दरबार में जाने से रोका था यानि कि जो केश्री शिंग बारट थे आपको मालम होगा इस केश्री शिंग बारट ने जो केश्री शिंग बारट थे केश्री शिंग बारट ने जो एक हमारे महान सवत फत्या सिंग बहुत सकते हैं इनके दर्बार में भी एक उसम्मे के लिए रहे थे तो जब केशी शिंग भारत को पता चला कि मीवाड महराना फत्या सिंग जी हिंदुआ सूरज ये दिल्ली के अंदर अधर दर्बार में सामिल होनी के लिए जा रहा है तो एक सवतन तरदा सेन पना ती केरेश ही सिंग बाहरत को यह बात अच्य नहीं लगी उन्होंने ऑप तेरा दोही जिसको तेरा सो टे बोलते हैं, यह ते-रा दोहे लिखकर उन्हों ने प्तर सिंग जी को पुछवाया, पतर सिंग जी आ पिना महराद को संपर भी पस शिम्राद से बोफाल सिंग का भी कोई मतलब नहीं है, अमर सिंग का भी कोई मतलब नहीं है, इसमें आंसर जो अपना होगा, वो पता सिंग जी का, क्योंकि ये कानी है 1902 की, तो 1902 में केश्री सिंग बार्ट नहीं ये बात 132 ही लिखकर महराना को बेजे थे, ताकि महराना दिली दर्बार म जाने के लिए रहाने भी हो गए थे लेकिन दिल्ली स्टेशन पर जाकर ही ये वापस लोड कर आ जाते हैं ये इसके अंदर है तो अंसर हो जाएगा अपना पता सिंग जी को आगे देखियें क्यूशन नमर साथ ये भी कलास्टेंस करते से लिया गया है हमारी जन जाती का जो है यहां से क्यूशन दिया गया है तापरा कहलाते हैं तापरा किसे करते हैं तो अप्सन में देखिए आप इसमें सास्यों के गर को सहरियां के गर को मेनों के गर को और भीलों के गर को तो आपको मालब होना अच्छी इसमें जो सहरियों का गर है वो तो घेर के लाता है और उसका गोपा भी का जाता जो जंगलों में रहता है तो इसमें जो टोपरा उप्शन दिया गया है ये टोपरा भीलू के घर को ही कहा चाता है भीलू का जो किसी चोटी के अपरा के लिए घर होते हैं उनको कू भी कहते हैं तो कू आ जाए या टोपरा आ जाए तो ये दोनों ही बीलू के गर को ही कहा गया है तो इसमें अपना अंसरो जाएगा फोट बीलू का घर इसके बाद में देखिए दोस्तो क्यूसन नमर आट क्यूसन नमर आट में देरेका है किसे लोग देवता ने समासदार के छेतरमी छुआचूत और उंच नीच का विरूद किया ऐसा कौन सा हमारा लोग देवता है किनों ने समासदार के छेतरमी छुआचूत और उंच नीच का विरूद किया तरता हिंदू मुस्लिम एकता दोरा सामाजिक समरस्ता इस्तापित करने का प्रियास किया तो देखो मैं इसमें एक चीज़ आपको बताना चाहूंगा वैसे हमारे सभी ल प्रिया से अश्तापित करेंगे डाली वाईव एक मेगवाल कन्या डाली वायर को क्या मुनाता है अपनी उसकी पिरमुक उप उनकी सिस्या़ भी थी और ये उनकी एक भूंबोली वहन भी थी इन्हों ने ही जो दलीенные समझे जाते थे उन्हीं का एक पंत इस तापित किया थ जिसको कामड़ पंत कहा जाता है और बिना किसी ऊंच नीच के खुद क्षत्रे कुल में पैदा हुए लेकिन इनों ने हर जाती और हर ध्रम के लोगों के लिए अच्छा कारी किया और उनको समाज में आगे बढ़ाने को प्रेणा दी यह कारण है कि आज बाबा राम देव का तो मेला बढ़ता है इस मेला में आपको मुस्लमान भी मिलेंगे जो इनको बाबा सापीर के नाम से जानते हैं इसमें आपको अधिकान संदो मिलेंगे जो इनको बाबा राम देव के नाम से बगारते हैं दलित भी इसमें आपको मिलेंगे बड़ी संक्या के अंदर सबसे ज समरस्था का तुमेला कहा जाता है आए यह यह इसे लोग देखता है जिन्होंने समाजिक समरस्था का कार्ये कीया तो यह हमारा जुशन हो गया लाum YES 아 a nix देखो उस ace के बाद मिंगीन इसे नमभर 9-99 अमर कुशं़ दिर रहत है राजस्तान का पर्थम चोहान राज्य कौन सा था अब इसमें देखो हम आज तक पढ़ते आए हैं सबसे पहले सपाद लक्स चोहान सामराजी की स्थास्थापना या चोहन राज्य की स्थास्थापना होती ही आपर साकंब्री के अंदर लेकिन साकंबरी के ही चो साकंबरी के चोहांते इनी साकंबरी के चोहानों में से वाग्पती राज और आतमप्रभा के पुत्र इन दोनों का पुत्रता लक्शमन ये लक्समन दस्वी सदी के अंदर दस्वी सदी के अंदर नाडोल जाता है और नाडोल के अंदर चोहन राज्य की स्थापना करता है पता है साकंबरी के बाद में अगर दूसरा इस्थान कहीं जहां पर चोहन राज्य की स्थापना होती है तो वो था नाडोल और नाडोल में स्दाफना करते हैं लख्मन लक्समन वाग्पति राज और उनकी रानी आत्मप्रभा के पुतर थे वाग्ति राज को श्काम्परिक के शासक थे तो उन्हों ने अपने बड़े पूतर बड़े को साकम्परी सासर कंद दिया तो लग्समन यहां चले जाते हैं और नाडोल के अंदर दस्वी स्थाफदी के अंदर नों ने चोहांट राज्य की स्थाफना की तो देखिए हमारे क्यूशन के अकोडिंग हम देखेंगे तो इसमें देरखा है रास्तान का पर्थम चोहांट राज्य आगर साकमरी होता तो निशी तुरूप से अपने शाकमरी करते हैं लेकिंशाकमरी अपसा नहीं है इसमी हारोती अजमी रन्थमवर नाडोल ये चार देरे रके इन चारों में से तेती क्राम में देखेंगे तो अपनको माला मा की 10 स्थाफदी में नाडोल में इस लखसमन्ट चौहांट इसकी स्थाफदी की ती तो यह पहला राजी हो जाएगा उसके बाद में इनमें से बात करेंगे तो अजमेर काएगा अजयराज़नी 1193 एसविय के अजमेर के अंदर चोहन राजी किस्टापना की थी आजमेर के ही जो पर्थ्रा चोहन के पुत्त थे गोविंद राज इस ही गोविंद राजनी 1194 स्वी के अंदर रन्थम बोर के अंदर सोहन राजी की स्थापना की थी ऐसे ही हाड़ोती की स्थापना हुई थी तो इन में से अगर अपन देखते हैं तो अपना आंशर होगा नाडोल डी ठीक है आगे देखिए उसके बाद में आता है क्यूशन नमर द क्यूशन नमर दस दे रहे हैं बांगड का धनी के नाम से परशिद है इसमें ऑप्शन दे रहे हैं बांगड का धनी बांगड का धनी किसे कहा गया है यह कल्चर का क्यूशन है अपने धार्मिक संपरदाय वाले टोपिक में से तो देखिए बांगड का धनी की बात करें सब से पहले तो अपन को ये बांगण का धनीय बांगण ये समझेवाना चिये दो सब्दें देखो दोस्तों एक वागड है और एक वागड है वागड की बात करें तो नि शित रूप से ये डूंगरपूर और बांसवाडा का इलाका आता है डूंगरपूर बांसवाडा और जो अलाका है शिकर चूरु और जुन जुनों तेनों के सिमावर्थी अलाके हो बांगड या बांगड भी कहा जाता है जो कि एक निमन भूमी परदेश है इस बांगड या बांगर का धनी किसे का गिया है तो आदेखो इसके धनी के बात करें तो यहाँ पर जून जूनों के अंदर नरह्ड नामग गां और इस नरह्ड नामग गांग चैसे नरहड नामद गाउं है इस गाउं के अंदर हजरत सक्कर सहा पीर हजरत सक्कर सहा बार इनकी देखो दरगा बनी हुई है और इनकी दरगा और इस हजरत सक्कर बाबा जिसको अपन हजरत सहा सक्कर बार भी कहा जाता है इसी को हम नरहड का पीर भी कहते हैं इनके यहाँ पर इतनी मानिता है कि इनको यहाँ बागड का धनी भी कहते है हदरत सा सक्करबार जो नरहड के पीर कहलाते हैं यह इस इलाके में देखो सामपरदाई की समरस्ता यह यह कहीं कि सामपरदाई की सोहद्र का पार्ट भी हमें पढ़ाते हैं इन्ही हजरत साथ सकरबार नरहड की जो पीर है यहां पर पड़ते एक किशन जन्माष्टमी को तीन दिन का मेला लगता है किशन जन्माष्टमी के दिन तीन दिन का उर तीन दिन का मेला लगता है और उस मेले के अंदर हिंदू भी आते हैं और मुसलमान भाही भी आते हैं तो हिंदू और मुसलमान दोनों भाही आते हैं यहीं पास के अंदर एक 24 कोश परिक्रमा भी वक्तों के दौरा की जाती है तो जो किशन जन्माश्टमी है उसके दिन यहां पर जो मेरा बढ़ता है ब कहा जाता है इसके बाद देखिए हैं अपना आगे बात करेंगे किसा का जोड़ा सुमलित है तो दोस्तों इसकी अगर अपन बात करते हैं तो इस में देखो चार उप्शन आपके देरह के हैं चार उप्शन इसके अंदर देरहें इंचार उप्शन में से अब रगा देखते हैं तो पहला है उबचट जैट शुक्ल दस्मी गंगाद सायरा जैट तो देखो मैं इसके अंदर आपको करना चाहूंगा कि यह हमने जो पेपर बनाया था इसमें टाइपिंग की तूटे के कारण से चारों के चारों आप्शनी इसमें सही नहीं है क्योंकि हम जानते हैं वो जो उबचट का तेवार है यह भादरिक किष्ण सश्टमी को आता है जबकि इसमें जेष्ट शुकल दस्टमी को देरका है तो उसमिल इतना है दूश्वा गंगा दसरा के बात करें तो यह आता है को आता है जबकि इसमें 11 कर दिया यही यहां पर सबसे बड़ी प्रोलम है तो इसको 11 को आप दस कर लीजिए दस करते ही आपका देखो इसमें सुमेली चोड़े की बात करेंगे तो वो बी अप्शन हो जाएगा गंगा दसहरा जेश्ट सुकल दसमी को आता है गंगा दसहरा क् इसके अगर अपन बात करते हैं तो हमारे देखो हिंदू के हुझदू के अदर मानेता है कि इसी दिन इसी दिन भागीरी बढा सुरग लोग से गंगा को पर देखर लेकर आया था यही करना है की हम इसको गंगा ओत्रनerson दिवस के रूप में भी मनाते हैं इसी गंगा दसरा को गंगाव तरण दिवस भी कहा जाता है जो कि जेश्ट सुक्ल दस्मी को हमेशा मनाया जाता है इसमें अपना से आंसर यह होगा तीशा इसको देर का है निर्जला एकादसी वर्त तो देखो सभी को मालम है निर्जला एकादसी जो वर्त आता है यह आता है जेश्ट सुक्ल एकादसी को जेष्ट सुक्ल एकादसी को झबकि इसमें ऑप्शन देरका सिरावन सुक्ल शिक्स यानि गलत है अरियाली अमावसया के बात करें तो यहाती है जिसमें अपन का इसको ग्यारा को दस कर लिजिएगा आप और गंगा दसराज़् शेष्ट सुक्ल दस्मिं इसमें आपको सही आपना चाहेगा क्यूशन नमबर बारा की बात करें तो झाको दोस्तों आपको मालूं होगा रामसनि संपर्दाय के वास्ते में इस तापक ना की बात करत तो अंजनी की थी और ये संपरदाय मूर्ति पुज़ा का विरोधी है ना तो देखो ये मूर्ति पुज़ा करते हैं इसमें सारो परतम और सारो अंतिम कुछ भी देखो एक ही नाम पुज़े है और वो नाम है राम चार मुखे जो इसकी पिते हैं वहां पर भी क्याल राम नाम का ही इसमन किया जाता है और राम नाम की दुन ही हमेसा बस्ती रहती है यहां के जो लोग हैं यह जो संत हैं जो संपरदाए के और भी जो लोग हैं यह ना तो मूर्टी पुजा करते हैं नहीं पुरे कपड़े पहनते हैं नहीं तो बिल्कुल आपका इसे एक मौमा ऐसे परे रहते हैं बिक्सिया मांग कर अपना जिवनियापन करते हैं तो देखें इसके अगर चारों आप्शन की बात करें तो पहला देरका कि मौट्टी पुजा नहीं करते हैं बिल्कुल सही बात है सांसारिक जिए उन से प्रेय रहते वे बिक्सहा मानकर अपना जिए अपन करते हैं ये भी सही है वस्तर धारन ने कर शिर्फ लंगोट बानते हैं उस पर एक चादर उड़ लेते हैं ये भी इनकी सही है जो भी गुलाबी रंकी होती है और सौत अपसर इन में से सभी तो अपन कि किस लोग देता कि पुझा की जाती है तो देखो दोस्तों मारवाड रिबात करां आपां तो मारवाड के अंदर पाबुजी को पुझा जाता है और ऐसी मानेता है कि पाबुजी ही सबसे पहले मारवाड के अंदर उट लेकर आये थे और उट पालग जाती तो रेबारी या राइका जो कहलाती है, या रेबारी या राइका उन्ट के बिमार होने पर पापुजी के पावरे माट वादेयंतर के साथ गाते हैं. अज्ते निशीत रूप सोपन करसamente है, कि उन्टों के दeता के रूमे किसको माना जाता है? पापुजी को माना जाता है. तो यह इस मिए नम्र 14ra कि सुन में धैर का है मेवाड और मारवाड में पहने जानी वाली पगडी में क्या अंतर होता है तो दोस्तोंतों में ज्यादा तर्थ tactics एक जैसे ही हैं जदा सब्सक्राणि बड़ी और उंची होती है बिल्कुल सकते है मारवाड के पगड़ी मेवाड के पगड़ी से रियल में वास्तिन बड़ी भी होती है और उंची भी होती है तो इसमी अपना जो सही आंसर है वो यही है ठीक है क्यूसन नमबर फिप्टेन क्यूशन आवर 15 की बात करेंगे बड़ाई सिंपल क्यूशन लिया गया एक्जाम ये ग्रामिंट शेतर के पुर्ष अबुशनों के अंतरगत आबुशन और पुर्ष अंका कौन सा जोड़ा सुमेलित है इतना सिंपल सा क्यूशन है कि अपने हर को इसमें कर सकते हैं जैसे कान सब को बता है कानों में क्या पहने जाते हैं बाले पहने जाती है जब कि इसमें कर्दनी दे रखी है तो कर्दनी तो कमर के पहने जाती है तो यह हो जी नहीं सकता दूसा कलाई कलाई के ओपर दे को बाले नहीं पहने जाती कड़े पहने जाते है चांदी के तो यह भी गलता द्धागे की कंठी पैनते हैं जब कि कलाई के अंदर जो पहने जाती है वो चांदिगा कड़ा और उसका बालिया कान के अंदर और कमर के अंदर करदनी पहनी जाती है अपना से आंशर होगा इसमें कला डी ओपिशन गला काले धागे की कंठी ऐसे देखो दोस्तों क्यूशन नमर 16 क्यूशन नमर 16 राज्तान के किस मेले को लखी मेले के रूब में जाना जाता है दोस्तों इस क्यूशन के बारे में आपको बतरना चाओंगा 2013 3rd grade के एक्जाम में ये कुशन पुचा गया था और उसमें जो कुशन आंसर था वो था केला देवी केला देवी के मेले को लखी मेला भी कहा जाता है जब लाखों के सिंख्या में लोग आते हैं वेसे देखा जाए तो इसमें चारों ओप्संदों दिरके हैं केला देवी उर् पुशकर के मेले में मलाकों के सिंख्या में आते हैं रामदीजी के मेले में आते हैं उर्स जो आपका निजाम अंदी निसा का उर्स है यहां परी बड़ी सिंख्या में आते हैं और केला देवी में आते हैं लेकिन इसमें जो सही आंसर होगा योगामरा केला देवी रास्ता कि किस मेले को लखी मेले के रोब में जाना जाता है और क्रिशनी पहले इसको केला देवी से ही मना था तो दोस्तों हम भी इसमें कौन सा मनेंगे केला देवी नेक्स देखिए नाद दौरा से लिका प्रारम नाद दौरा का नाम आते ही सबसे पहले हमारे जहन के अंदर स्री न क्योंकि नाद दौरा में अगर जो कुछ है तो वो एक ही है स्रीनाद जी वलब संपरदाए के आरादे देव बगवान स्रीनाद स्री कर्शन के बाल सवरूप के यहां पर पुजा की जाती है बाल सवरूप के यहां पर पुजा की जाती है और इनी स्रीनाद के कांड से जो कस्वा था उसका नाम स्री नाद्वारा नाम पड़ा क्यूशन है कि नाद्वारा से लिका प्रारम कब हुआ तो दोस्तों जिस दिन से नाद्वारा के अंदर बगवान स्री नाद जी आये थे और इनका मंद्र बना था 1672 उसके साथ से ही यहां पर वलब संपर्दाय पर आदारित यह यूं कहें कि बगवान स्री कृष्ण पर आदारित चित्रों का बनना सुरू हो गया था जिसमें पिछवाई एक महत पून कला है तो पिछवाई नाद्वारा के परसिद है और इसके शुरुआद श्री नाज जी का मंदर बनने के साथ ही हो गई थी तो अगर इसमें श्रीनाज जी का मंदर के बात करें आप मालम में 1672 के अंदर यह मंदर बना था इसके आसपास के जो तित्य होगी वह अपन को मानने होगी भूसन दे ररका है 1972 होई सकती 1673 1974 1975 वाले जो ऑप्षन है वो तो इनमें से एक भी नहीं होगा तो इसमें सही आंचर जो होगा वह होगा 1673 1603 इस्विक के अंदर नाध्वारा सहले का प्रादर भाव क्योंकि हमें मालम है स्रि नाध्जी मंदर का उधगाटन होता है 10 फरवरी 1620 को और इसी के साथ स्री नाध जी का मंदर का उधगाटन के साथ ही यहां पर ये स्री नाध्वारा सहले की शुरुआत भी मानी जाती है दोस्तो इसके आगे किश्व नमर 18 किश्व नमर 18 दे रहे हैं सेखावाटी कि सवन नगरी के लाती है सेखावाटी का नाम आते हैं हमारे जहन के अंदर सीकर, चुरू, जुनुन, उत्री नागोर का आता है तो निशित रोप से इनी लाकों में शिकर और चुरू अगर बात करते हैं इसमें चुरू दे रिखा है शिकर दे रिखा है खेतरी दे रिखा है और नौलगर दे रिखा है खेतरी नौलगर शिकर और चुरू अब इनमें से अगर बात करें तो सोन नगरी की अगर बात करते है तो ये कलाता है नावलगड यहांकी हवेलिया बड़ी परसिद यहांकी कारिगरी इतने परसिद इनके हवेलियों को देखर लगता है जैसे सौने से इनको जड़ा दी गई हो और लोग इनको सौन नगरी के नाम से जानते हैं तो दोस्तों सिखावर्टी के सौन नगरी की बात करें तो इसमें अपना option होगा deep novel cut. Qution number 19, 19 नमर का question है, नियोन मेंसे कौन सा कथन सत्य है? यानि चार खतन दे रखें और इन चारों कथनों मेंसे आपको एक सत्य खतन छांटना है. दोस्तों इन चारों के बोल दीजिए, चाहे आप इसको जल दुर्ग बोल दीजिए, बात एक ही ही है, क्योंकि जब कोटिल या चानिक के इन दुर्गों के स्रेनी बताई, उन्होंने जल दुर्ग के स्तान पर इसका नाम ओदग दुर्ग लिया, ठीक है? तो जो बड़ी जल राशी के पास मिश्ते दुर्ग है, वो क्या कर लएगा? उदग दुर्ग या जल दुर्ग कर लएगा? तो हमको मालम है कि जो गागरोन का किला, और ये भी पता है कि गागरोन का किला जहलावाड के अंदर है, ये दो नदियों के किनारे, एक नदि का नाम काली शिंद और दूर्षे नदी आहू जो दोनों उसकी मद्दे परदे से आती तो आहू और काली सिन इन दोनों का सामेल जहां पर होता है उसी जगह पर एक पहड़ी के उपर गागरोन का किला बना हुआ है तो ये किला एक जल दुर गया थार्ट ओदिक्सरणी के अंदर आता है तो ये निशी टुरूब से ऩही आनसर है ये गतन स्तिय के बात करें तो ये कतन स्तिय है दूर्शा उपिसन में दे रखा है चितो दूर्वाड़्गा संस्था परक्स्तृत तरंग अदुमौरिय को नहीं मना जाता ये गलत है क्योंकि हमें मालम है चितोड़वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व है दोस्तों ऐसे क्यूशन नमर 20 जो हमारी भील संसक्रते से लिया गया है सावन भादों में नर्ते के नाटक के रूप में प्रस्तोत होता है तो सावन और भादों में नर्ते का नाटक के रूप में प्रस्तोत होता है तो दोस्तों अगर अपने इसमें चारू option की बात करते हैं जिसमें देर का गवरी गवर नर्ते घूमर और नेजाब हमें पता है कि सावन भादों में 40 दिन तक गवरी नर्ते और नर्ते चलता है उसी का एक भागय सावन भादों भी तो निशित रूसपन कहेंगे दोस्तों इसमें सही आंचर होगा एक गवरी नर्ते देखिए इसके बाद में क्यूशन नमर 21 इसमें पूछा गया है सुदा कलस नाम गरंद के लेकर कौन है सुदा कलस एक गरंद है ये एक जेन गरंद है और इस जेन गरंद का निर्मान एक जेन मुनी यती दयानन ने किया था इसका निर्मान किस नहीं किया था यती द से अपना जो आंसर हो जाए गया यति दयानन इसका option है कि इसे नमबर 22 कि मार्वाड की कौन से जाती सौंग रस्टी है जो वांग रस्टन का कारिय करती है लोगों मनورنजन करने के लिए तो दोस्तों लोग हम रषनी काड़ करते हैं वे से तो भाट लोग करते हैं लेगर इसम typically हमें भाट का अपसेण नहीं है तो अपने चारों के बात करें हैं तो जो अपसेण इसमें दे रहिखा है वह है रावत लावल बील और ग्राशिया तो इन में से सही option है रावल रावल जाती सवांग करके अपने जज़वानों का ये क्या करती है मनोरंजन करती है क्यूशन नमबर 23 ये भी देखो हमारी धार्मिक संपरदाय वाला टोपिक है इसमें से एक क्यूशन लिया गया है इसमें आपको दिया गया है option कि नियमन में से किस जात जी का मेला बढ़ता है, बाबेरी बीचे शुरू होकर एकादसी तक जो राम देजी का मेला बढ़ता है, इस मेले के अंदर काम मड़ जाती के लोग, और काम मड़ संपरदाय कि इस तापना, आपको मौलम होगा, बाबा राम देव नहीं की थी, तो काम पर संपरदाय के लोग इस समय तेरह ताली नर्ते करते हैं तेरह ताली नर्ते करते हैं जिसमें महिलाएं तो क्या करती हैं महिलाएं अपने जिसे तेरह मंजिरे होंगे और वो नो मंजिरे बाएं हाँ पेर के दो अपने हाथों में दो कौनियों में लेकर उनको एक विशेश परकार से उनको नर्ते करती हैं, उनको एक आवास निकालती है, पुरुष इस वक्त निशान के साथ उसमें गाहिन गाते हैं, तो पुरुष गाते हैं, महिलाएं इसमें नर्ते करती हैं, इसकी एक और विशेशता है तेरे ताले नर साथ किया जाता है यह इसका सही आंसर होगा तो इस में देखो यह है निवन में से कि जाते के तो गलत कथन सांटना है अपन को तो देखो पहला उप्सन इसमें देरे का है कान गूजरी जाती के लोग कान गूजरी जाती के विक्ति राधा वैक किशन के जिवन पर आदारित बक्ति गीतों के गाने में दक्स होते हैं बिलकूर सही बात है कि विया जो कान गूजरी जाती के लोग है वो राधा और किशन के बक्ति ही गाते हैं उनके बक्ति गीती ही गाते हैं दूसरा है सांट सी जाती के उत्पति बेलवाड़े से माने जाती ये गलत है क्योंकि सांट सी जाती के उत्पति बेलवाड़े से गलत आंसर जो अपना हो जाएगा हो जाएगा शांस जाती गुत्पति भीलवाड़ा ना कर क्या होना चाहता है यह अपना भरतपूर तह यह आंसर गलत है जाब कि तीश्रा देखते हैं अपना प्रसित्थ मेर्शिक लाकर मांड गाय के लिए परशिद्थ बिलकुल सही बात ह बहुआ जाती गुत्पती केकडी के नागोजी जाट ने आज से 400 पहले की थी यह भी बिलकुल सत्ते है यहां तक की बात करें तो बिलकुल सही बात है तो इसमें गलत आंसर जो होगा वो बी होगा गलत ऑप्शन तो अपना लिए आंसर हो जाएगा इसमें बी दोस्तो निर्वान की प्रक्रिया 18 मार्च 1948 को मतस संग के गठन से शुरू होती है और आगे चलकर साथ स्टेप साथ चन पूरे होते हैं एक नौंबर 1956 को जिस दिन को हम राजस्तान दिवस के रूप में मनाते हैं और इसी दिन हमारा एकी कन पूरा हुआ था राजस्तान वरतमान सा रूप के अंदर आये था रास्तान निर्मान की प्रक्रिया कब पूर्ण हुई इसमें अगर उप्शन की बात करें तो यह उजय का 1956 और देखे दोस्तों यह आपके 25 क्यों संथे जिनों ने जिनको मैंने मेरे दुस्टे से समझाया है एक बार इसको वीडियो देखना आप लोग कहीं भी किसी परकार की आपको कोई डाउट हो तğu आप कमेंट से भी कर सकते हैं यहां पर नबर देऊ हैं हमारे वीडियो के अंदर और नमर पे आप कॉल भी कर सकते हैं तो निशित रूप से आपके सभी समझ जाएका है हाँ पर समदान कौैज़ा जाएगा नेक्सट हमरा जो मौक टेस्ट होगा हर मौक टेस्ट की उसकी और हर मौक टेस्ट का इसी परकार से आपका पूरा क्याव है उसका कृआले उसका अपना इसका इसका डिस्क्रिप्शन आपके सामने में आरेस महरिया लेकर आऊंगा ऑके ठेंग क्यू ब utilizar विर अखने